अगर आपने अपने पार्टनर को चीट करती हुए रंग यहाथ पकड़ लिया तो आप क्या करोगे ऐसा ही कुछ आज के हमारी मूवी में होता है आज के हमारी मूवी का नाम एडल डेरस 2015 की एक थ्रिलर मूवी है ये एक टू स्टोरी पर भी बेस्ट है इसके लास्ट में भी एक बड़ा सा ट्विस्ट है मूवी में कुछ चीज़े आपको गलत लग सकती है पर लास्ट के ट्विस्ट की वज़े से ये मूवी वर्थीट है तो इस वीडियो को अन तक ज़रूर देखिएगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सो इसे रिक्वेस्ट करना चाता हो अगर आप कोई वीडियो अचा रगता है तो प्रीज कमेंट और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजेगा इसे चानल को बहुत सपोर्ट मिलता है अब बीना किसी देरी के मुवी को एक्स्प्लेन करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन कैरेटर जिसका नामे सैम्यूल इसे हम देख सकते है यह अपनी वाइफ एशली के साथ बात कर रहा है आज इनकी एनिवर्सरी है एक अच्छे से होटेल में वो जाने वाली थे अच्छानक से सैम्यूल की बॉस ने उसे बताया कि उसे एक्स्ट्रा शिफ्ट करने पड़ेगी इसी वज़े से इनका सब प्लैन चोपट हो गया अगर तुम तब भी सोई होई नहीं होगी तो फिर हम एनिवर्सरी सेलिबरेट करेंगे इसके बाद सैम्य को हम काम पर देखते हैं काम पर उसके एक कोवर कर है जिसका नाम है लोला लोला को उसका बॉस हमेचा उसके ऑफिस में ही रखता है Samuel लोला से कहता है कि शायद वो तुम्हें पसंद करता है इसलिए यह सब वो कर रहा है Samuel ने फिर एक florist को call लगया अपनी wife के लिए beautiful flowers भेजने वाला है लोला यह सब सुन रही थी तो उसे बहुत beautiful लगता है अब मैं आपको जो भी सब बाते बता रहा हूँ यह movie के end के लिए बहुत important है इसे आप ठीक से याद रखेगा Samuel एक super shop में helper है यहाँ पर एक flight attendant थी जिससे वो कुछ buy करने के लिए help करता है वो जब घर आ रहा था तो एक गाड़ी ने उसे cut मारा इस गाड़ी के number plate पर flash लिखा हुआ है वो घर पोचा और generally इस time पर उसकी wife घर पर नहीं होती है उसने जो भी सब gifts लाए थे यह सब उसने घर में उससे surprise करने के लिए रख दिये वो relax कर रहा था तब यह उसने notice किया कि उसकी wife का purse तो यही है उसने फिर Ashley को call लगया तो call की ring उसे उपर से आ रही थी यह उठा लेता है उसे थोट आता है कि उपर जाकर इन दोनों को मार डाले पर ऐसा हो नहीं करता अपना गुसा शान्त करने के लिए थोड़ी सी वो drink लेता है ज़रा शान्त हो जाने के बाद वो उपर आता है जब Ashley Samuel को notice करती है तो वो और उसका lover यह दोनों बहुत डर जाते है Samuel के हाथ में gun है तो उन दोनों को यही रुकने के लिए खेता है जिस आदमी के साथ वो intimate हो रही थी उसका नाम Damien है Damien कहता है कि यहाँ जो भी हुआ यह बहुत गलत हुआ है पर तुम्हें violence करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है Samuel नहीं मानता और यह बेटने के लिए खेता है वो Ashley से कहता है Happy Anniversary तुमने तो मेरा दिल तोड़ दिया मैं तुमारे लिए सब कुछ करता हूँ तुमसे बहुत प्यार करता हूँ गंटों तक काम करता हूँ फिर भी मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ मुझे अब कुछ answers चाहिए वो clock में time लगाता है गयता है जब तक ए clock tick कर रही है तब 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 तुम सही हो अगर ए clock burn पड़ गए और मेरे questions के answer मुझे नहीं मिले तो तुम दोनों को मार डालूँगा डेमियन से पूछता है कि कब से तुम मेरी wife के साथ हो डेमियन कहता है कि 6 weeks सैमयल बोलता है 6 weeks से तुम मेरी wife के साथ intimate हो रहे हो डेमियन कहता है कि ऐसा नहीं है हम एक दो बार ही एक दूसरे से मिले है Samuel गुस्ता हो जाता है तुम मेरे घर में मेरे वाइफ के साथ सो रहे थे उसे पोच्छता है कि तुम मिले कैसे थे Damien कहता है कि हम online मिले थे Ashley रो रही है उसे बहुत ही बुरा लग रहा है Samuel को इस सब पता चल गया Samuel से कहती है इसमें तुमारी कोई भी गलती नहीं है मैंने बहुत बुरी चीज़ की है Samuel को फिर यात आता है Ashley जब online किसी से बात कर रही थी तो उसने notice किया था Ashley ने कहा था कि school friend से मैं बात कर रही हो और वो actual में Damien से बात कर रही थी Samuel फिर notice करता है कि Damien के हाथ में एक रिंग है उसे बुचता है क्या तुम married हो Damien कहता है कि हाँ वो बुचता है कि क्या तुमें बच्चे है Damien कहता है कि मुझे एक लड़का है और उसे अब बेटी होने वाली है Samuel कहता है कि आब married होना कुछ ज़्यादा matter नहीं करता तुम दोनों में बात आगे कैसी बड़ी Damien कहता है हम दोना एक दूसरे से chat करते थे वो एक दूसरे को जान गए और इसके बाद उनका affair स्टार्ट हो गया Samuel Damien से बुचता है मेरी wife के साथ होकर तुमें कैसा लगा वो इस पर answer नहीं करता अब Samuel चाहता है कि Ashley और Damien ये उसके सामने ही intimate हो Ashley ये दिया ये तुम क्या कर रहे हो ये बात हम दोनों की बीच में है हम इसे सुल जा सकते है Samuel मानता नहीं और उसके पास करन है इसी वज़े से Ashley और Damien को उसके सामने intimate होना पड़ता है Ashley को उसके mobile पर उसके boss का call आया ये call Samuel उठाता है और कहता है कि आज Ashley उसके काम पर नहीं आएगी घर पर कुछ प्रॉलम चिल रहे है तो यही वो sort करेगी ये हो जाने के बाद Samuel कहता है ये जो situation है ये मैंने एक movie में देखी थी एक आदमी taxi में अपने घर तक आता है पर वो Rob Milding में पहुँच जाता है यहाँ पर window में अपनी wife को देख सकता था movie में वो आदमी कह रहा था कि वो किस तरह से अपनी wife को मारेगा Samuel कहता है कि मुझे भी अब वैसे ही लग रहा है मैंने मेरी life में किसी भी औरत को hurt नहीं किया है मुझे believe नहीं होता कि मैं ऐसा भी कुछ कर सकता हूँ पर इस situation में तुम दोनों ने मुझे डाल दिया है वो जो पता नहीं है कि मैं क्या करूंगा Samuel फिरी Damien के भारे में और कुछ जानना जाता है उसका wallet चेक करता है तो इसमें expensive credit cards है unusual amount of पैसे भी उसमें है Samuel पुछता है कि तुमने इदने पैसे क्यों लाए है या तुम Ashley को pay कर रहे थे और उसका शक सही था Ashley उसे कहती है कि मैं पैसो के लिए नहीं कर रहे थी पर आज मुझे पैसो की जरूरत थी Samuel पुछता है कि तुम्हें पैसो की क्यों जरूरत है तुम्हें जो भी चाहिए होता है या सब में provide करता हूँ Ashley कहती है तुम्हें मैं guitar gift करने वाली थी हमेशा हमारे पास पैसो का problem होता है तो इसलिए मैं उससे loan ले रही थी मेरा plan था कि मैं उससे पैसे वापस कर दूँगी वो उससे कहती है मैं अभी भी तुमसे ही प्यार करती हूँ Samuel को Damien के बार में पता जलता है कि वो Air Force में था Samuel को भी Air Force जॉइन करनी थी पर उसका कोई connection नहीं था इसी वज़े से वो करनी पाया Damien केता है मुझे तुम जोड़ दो मेरे बहुत सारे connection से तुम अभी यंग हो तुम अभी भी pilot बन सकते हो Samuel केता है इतनी जल्दी तुम यहाँ से नहीं निकल सकते Samuel Damien से कहता है कि तुम लोग को तो नाम क्या है Damien केता है कि Jasmine Samuel पुछता है तुमारी wife के साथ तुमें कोई problem है Damien केता है कि ऐसा कुछ नहीं है पर वो खुद problematic है अपने mental health को लेकर वो मैंसा struggle करता है Samuel पुछता है कि अगर तुमारी wife को पता चला तो तुम क्या करोगा Damien केता है कि वो समझ जाएगी पास्टर में भी मुझे बहुत साथ प्रॉलम्स थे उसने मुझे साथ दिया है Damien Samuel को समझाने की कोशिश करता है वो कहता है जो भी है ये problem तुमारे husband wife के बीच में है इसी वज़े से तुमारी wife ने तुम पर cheat किया इसमें मेरा कोई भी role नहीं है तुम दोनों इस वर बात करो और कोई way निकालो इस तरीगे की चीज़े life में होती रहती है तुम इससे move on कर सकते हो प्लीज मुझे यहां से जाने दो Samuel मानता नहीं Damien कहता है कि एक बार मुझे मार डाल या मुझे जाने तो तुम मुझे इस तरह से नहीं रख सकते है Samuel कहता है कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ Damien को भी बहुत बुरा लगता है उसने room में Samuel की Bible notice की थी गहता है कि मैं जब छोटा था तो मेरी मदर मुझे चर्च ले जाया करती थी Bible में लिखा है यह तुम्हें किसी से भी रिमेज नहीं लेना चाहिए अकर तुम रिमेज लेते चले गए तो कभी भी एक खतम नहीं होगा Samuel कहता है कि यह रिमेज नहीं है अगर मुझे रिमेज लेना होता तुमारे घर में जाता और तुम्हारे wife के साथ intimate होता पर ऐसा मैं कुछ भी नहीं कर रहा है ये जो सब चल रहा है ये justice है Samuel कहता है Bible में ये भी लिखा है किसी की और की wife के साथ intimate नहीं होना है अगर कोई आदमी ये करता है तो उसे death की सजा होने चाहिए मैं जो कर रहा हूँ ये ही सब God भी चाहता है अब जब भी में मेरी wife को देख रहा हो तो मुझे तुम ही दिखते हो इसके सजा क्या होगी इसकी सजा death ही है डेमियन बोलता है तुम्हें बहुत सारे पैसे दे सकता हो आजकल सब लोग का पैसो का problem चल रहा है मुझे सिर्फ एक call लगाने दो और शाम तब तुम्हें सब कुछ वैसे मिल जाएंगे Samuel अब भी नहीं मानता डेमियन की पास दो phone है एक phone वो सिर्फ affairs करने के लिए रखता है Samuel जब डेमियन की phone में Ashley का number सर्च करता है तो as a prostitute ही उसने save किया है Samuel Ashley से कहता है देखा वो तुम्हें क्या समझता है डेमियन Samuel से कहता है हम दोनों कोई अलग-अलग नहीं है जब पहली बार तुम भी Ashley से मिले थे तो वो married थी Samuel उस पर गुसा हो जाता है इसे ये किसे बात ही पता चली Samuel कहता है Ashley का husband उसे मारता था ये abusive relationship में थी मैंने उसे बचाया था हम दोनों सेम नहीं है डेमियन कहता है जो समझना है तुम समझ लो Samuel कहता है मेरे फादर कहा करते थे कि आप लोग को change नहीं कर सकते Ashley ने उस पर cheat किया तो ये बात आप सही निकली है वो बहुत ही hurt है डेमियन से बोचता है तो उन्हें मेरे साथ ऐसा किया क्यों डेमियन भी अब give up कर चुका है वो truth बता देता है वो कहता है क्योंकि मैं कर सकता था मैं powerful हूँ इसलिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ Samuel इस पर और भी चिट जाता है कहता है कि तुम लोग इनके पास बहुत सारे पैसे होते इन्हें लगता है वो कुछ भी कर सकते है हम जैसे वीक लोग का तुम advantage लेते हो एशली और डेमियन ये दोनों एक की सीटी के है डेमियन उसे समझाता है कि मैं हमेशा से reach नहीं था मैंने भी बहुत struggle किया है Samuel को फिर उसकी cover कर लोला का call आया वो lunch break में बाहर गया था Samuel बहुत time तक वो अपस नहीं है तो वो worry कर रही है Samuel कहता है घर पर कोई problem आ गई है इसलिए वो बाद में आएगा अब वो फिर से डेमियन से बात करता है कहता है अब तुमारी wife को तुम call लगाओ उसे सब कुछ बताओ कि किस situation में तुम हो डेमियन wife को call लगाता है और उसे सब कुछ बताता है उसकी wife रोने लगती है पुछती है क्या तुम उसे प्यार करते हो डेमियन कहता है कि नहीं मैं हमेशा तुम से ही पैर करता हूँ इसके बाद फिर Samuel Damien की वाइफ से बात करता है वहता है कि अब यह जो सब situation है इसमें मैं Damien को मार सकता हूँ तुम्हें क्या लगता है मुझे उसे मार देना चाहिए या छोड़ देना चाहिए यह phone speaker पर था तो Damien की वाइफ कहती है मुझे तुम से प्राइवेट में बात करनी है Samuel और वो बात करते और इन्होंने कुछ प्लान बनाया है अब थोड़ी तेर में Damien की वाइफ जास्मीन वहाँ आ जाती है Damien को लगता है उसे बचाने के लिए वहाँ आई हुई है पर ऐसा कुछ भी नहीं है उसे पनीश करने के लिए उसके सामने ही Samuel के साथ इंटिमेट होती है जितना हर्ट Samuel और जास्मीन को हुआ था यही हर्ट वो Damien और आशली को भी देखना चाते है यह उनके सामने इंटिमेट होते है और इसके बाद जास्मीन वहाँ से चली जाती है जाते-जाते कहती है कि तुम इसके साथ कुछ भी करो मुझे कुछ भी फरक नहीं पड़ता Samuel और आशली से कहता है क्या और कैसा लग रहा है आशली रोने लगती है कहती है मैं सिर्फ तुमसे प्यार करती हूँ मैं सिर्फ उसके साथ intimate हो रही थी इसका कुछ भी मिनिंग नहीं था आशली कहती है कि मुझे problem है मैं कभी भी किसी के साथ faithful नहीं थी मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और इस relationship को सुधारने के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ Samuel फिर कहता है एक revolver लो और Damien को मार डालो तुमने अगर उसे मार दिया तो सब को सही हो जाएगा हम पुलिस को कहेंगे कि हमारे घर में उगोस आया था self protection के लिए तुमने उसे मार डाला हमारे पास backyard भी है वहाँ भी हम उसे गार सकते है Ashley फिर जादा कोई सोचती नहीं और Damien पर गन लगाती है वो से मार ही डालने वाली थी पर Samuel उसे गन ले लेता है Samuel Damien से कहता है कि देखा यहां क्या चल रहा है Ashley फिर खुद को explain करती है यह थी है जब मैं छोटी थी तो मेरे फादर एक बहुत इखटी आदमी थे वो hard working थे पर उन्हें कभी भी promotion नहीं मिलता था वो इस चीज से frustrated होने लग गए थे एक बार उन्हें काम था तो उनके boss मुझे school में लेने के लिए आया school से घर जाते वक्त एक long ride थी तो वहाँ मैं सो गई जब मेरी आग खुली तो मेरे father के boss मुझे touch कर रहे थे उसके बाद मेरे father का promotion हो गया ऐसा चलता ही रहा मैंने मेरे father को कहा पर उन्होंने मुझे जुटी कहा वो कहते थे जब तक मेरे boss खुश है तब तक सब सही है Ashley अपने father से पैर करती थी और उन्हें खुश देखना जाती थी इसलिए जो भी हो रहा था यह उसने होने दिया finally वो pregnant होगी father के boss को लगा यह बहुत ही बड़े trouble में है उसने कुछ पैसे Ashley को दे दिये और उसके बाद तू कभी भी उससे नहीं मिला Samuel को भी यह सुनकर बुरा लगता है वहता है कि हम सब लोग rotten है हम एसे कोई भी सही नहीं है और वो कहता है कि हम सब ने गलतिया किये अब हम God पर छोड़ देंगे कि हमारे साथ क्या होगा वो एक गोली लेता है और revolver में डालता है इसमें six rounds है और केक करकर Samuel गोली चलाने वाला है अब किस पर गोली चलेगी एक किसी को भी पता नहीं है हमें सिर्फ गोली चलने का आवाज आता है वा स्क्रीन डार्क होती है इसके बाद हम देखते हैं कि Samuel की कोवर कर लोला उसके घर पर उसे देखने के लिए आती है डोर कोई भी खोलता नहीं तो बाहर से ही चले जाती है या उसने Samuel की drug notice की थी उसे पता चला कि Samuel घर पर ही है इसके बाद घर में हम देखते हैं कि Samuel एशली के साथ है और नीचे Damien की बाड़ी पड़ी हुई है उसने फिर backyard में Damien की बाड़ी गाड़ दिये अशली उसके साथ थी और यह सब देख रही थी अगले सेक्वर्ड में उसे realize हुआ कि Ashley उसके साथ नहीं है अशली का स्कार भी हम इस backyard में देख सकते हैं यानि की उसने जो बाड़ी गाड़ी है इसमें Ashley और Damien ये दोनों थे हैं मूवी के फर्स में ही जब उसने सोचा था कि Ashley और Damien को मार डाले तभी उसने उन दोनों को मार डाला था नीचे आकर वो बैठ गया और सब चीजे imagine करने लग गया Ashley ने ऐसा उसके साथ क्यों किया इसका कुछ rationalization चाहता था मूवी के फर्स में हमने देखा है कि Samuel एक flight attendant को उसकी purchase करने में help करता है उसने Damien को यही profession दे दिया Damien का nickname उसने flash दिया ये उसी गाड़ी के number plate पर लिखा था जिसने उसे cut किया था अपनी story में Ashley ने अपने father का boss का नाम लिया था Samuel के boss का नाम भी वही है Samuel का boss भी उसके friend Lola के साथ intimate होना चाहता है वही story उसने Ashley के character को भी लगा दिया उसने Damien और Ashley को मार डाला मूवी में हमने देखा कि Lola ने notice किया है कि Samuel घर पर ही था इसके बाद शायद उसे jail हो जाएगी है इसी twisted ending के साथ आज की हमारी movie end होती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दिजेगा बहुत सारी movies लेकर आदे रहे तो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दिजे और bell notification icon दबने मत भूलेगा फिर से मिलेंगे और एक निमूई के साथ तो तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये